मेहरबान कदरदान साहिबान, Amazon prime day शुरू हो चुका है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
ट्वेंटी थर्ड और twenty fourth July Amazon Prime Day आ रहा है और इसमें आपको बहुत सारे ऑफर्स देखने को मिलेंगे। आज मैं आपको सिर्फ smartphone से नहीं, अलग अलग कैटेगरीज पर जिस पर अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं उनके बारे में बताने वाला हूं।
तू समझा ना।
अब यहां पर सबसे पहला जो फोन under टेन थाउजेंड में है Redmi nine A Sport, ये आपको सेवन थाउजेंड रुपीस पर मिलता है, लेकिन अब आपको up to seven hundred rupees और ऑफ मिल रहा है। ठीक है, इसकी जो इफेक्टिव प्राइस है वो छह हज़ार तीन सौ रुपए तक हो जाती है। इस प्राइस पर आपको मिलता है ऑक्टा कोर का हीलियो जी ट्वेंटी फाइव वाला प्रोसेसर। प्राइस के हिसाब से डिसेंट चिपसेट है, six point five three inch की एच डी प्लस की एक I P S display है, तेरह megapixel rear, five megapixel selfie, five thousand M H की आपको बड़ी बैटरी मिलती है और डिजाइन है, दिखने में थोड़ा प्राइस के हिसाब से अच्छी डिजाइन है, आपको P two I splash resistant design भी देखने को मिलती है। तो अच्छा पैकेज है, जिनकी बजट साढ़े छह हजार के नीचे है तो आप इसको जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिर आता है Redmi nine Active, ये आपको साढ़े नौ हजार रुपए पर मिलेगा। Amazon Prime Day पर आठ हजार आठ सौ रुपए का है और एडिशनल एट हंड्रेड रुपीज आपको और ऑफ मिलेगा। तो जो नेट इफेक्टिव प्राइस है वो एट थाउजेंड रुपीज की हो जाती है। यहां पर आपको हीलियो जी थर्टी फाइव का ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिलता है, six point five three inch की एच डी प्लस की I P S display, तेरह megapixel dual rear camera, five megapixel selfie, five thousand M H की बैटरी और एट थाउजेंड रुपीज पर भी मुझे लगता है कि ये एक अच्छा डिसेंट पैकेज है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। under फिफ्टीन थाउजेंड कैटेगरी की बात करें तो सबसे पहला फोन है सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टीन। ये अभी नया फोन है, हाल ही में लॉन्च हुआ है। अमेजॉन पर ये ट्वेंटी थर्ड जुलाई को अवेलेबल हो जाएगा। ये आपको बारह हजार रुपए का मिलता है, लेकिन अभी एडिशनल ऑफर चल रहा है, टू थाउजेंड रुपीज आपको ऑफ मिलेंगे और इसकी जो नेट इफेक्टिव प्राइस है वो टेन थाउजेंड रुपीज की हो जाएगी। अब इस प्राइस पर ये अच्छा पैकेज है, सिक्स थाउजेंड एम एच की आपको उसमें बैटरी मिलती है, फुल एच डी प्लस वाली आपको इसमें एक डिस्प्ले मिल जाती है, साथ में ऑटो डेटा स्विचिंग वाला फीचर है, पचास मेगापिक्सल आपको कैमरा देखने को मिलता है और साथ में up to twelve G B virtual RAM भी आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिलता है। तो एक सैमसंग का फोन अगर जिनको चाहिए बजट under फिफ्टीन थाउजेंड की है तो आप इस वाले फोन को जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिर आता है Samsung Galaxy M thirty three five G, अठारह हजार रुपए की प्राइस है, बट अभी आपको इसके ऊपर ढाई हजार रुपए और एडिशनल ऑफर्स देखने को मिलेंगे। ये सब कुछ जोड़कर जो नेट इफेक्टिव प्राइस इसकी है वो साढ़े पंद्रह हजार रुपए की हो जाती है। अब इस प्राइस पर सैमसंग का एक फाइव जी फोन है, Exynos one two eight zero, आपको फाइव एन एम वाली यहां पर चिपसेट मिलती है जो काफी बैटरी एफिशिएंट भी है। उसी के साथ पचास मेगापिक्सल आपको उसमें कैमरा है, आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज वाली यहां पर डिस्प्ले मिलती है और up to twelve G B virtual RAM, उसके अलावा भी काफी सारे फीचर्स मिलते हैं। तो अगर आपको एक सैमसंग का फाइव जी फोन चाहिए, वैसे वन you I four वगैरह है, दो साल के अपडेट्स वगैरह, ये सब कुछ सैमसंग के फोन में तो रहता ही है, तो ये एक अच्छा पैकेज है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद under फिफ्टीन थाउजेंड पर एक और इंटरेस्टिंग फोन आता है, वो है Redmi Note ten Pro, all time favourite smartphone है। अभी सोलह हजार रुपए का है, प्राइम डे सेल पर आपको पांच सौ रुपए ऑफ मिलेंगे, साढ़े पंद्रह हजार का है। और भी उनकी साइट पर ऑफर है, up to one thousand off मिलेगा, साढ़े चौदह हजार की इसकी नेट इफेक्टिव प्राइस है। इस प्राइस पर दोस्तों Qualcomm Snapdragon seven thirty two G आपको एक बढ़िया चिपसेट मिलती है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज की high refresh rate, sixty four megapixel rear camera है, फाइव मेगापिक्सल का आपको टेली मैक्रो वगैरह मिलता है, थर्टी थ्री what का फास्ट चार्जर भी आपको बॉक्स में मिलता है और भी बिल्ड भी काफी प्रीमियम है, काफी सारे अच्छे फीचर्स मिलते हैं। तो under फिफ्टीन थाउजेंड पर अगर आपको एकदम बढ़िया परफॉर्मेंस चाहिए, सब कुछ ऑलराउंडर चाहिए, ये एक फोन है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। Under ट्वेंटी थाउजेंड कैटेगरी की बात करें तो ये वाला फोन मेरा फेवरेट है इस प्राइस रेंज पर जो भी आया है, Mi eleven Lite N E five G। Twenty four thousand इसकी प्राइस है और अभी एडिशनल ऑफर्स आपको वो लोग six thousand two hundred fifty का दे रहे हैं। ये जोड़कर इसकी जो नेट इफेक्टिव प्राइस है वो seventeen thousand seven hundred forty nine हो जाती है। पहली चीज तो ये दोस्तों, आपको उसमें टेन बिट वाली एक AMOLED display, ninety hertz high refresh rate, उसमें Qualcomm Snapdragon seven seven eight G वाली आपको एक बढ़िया फाइव जी चिपसेट मिलती है। साथ ही साथ आपको उसमें ये जो फोन है ये काफी स्लिमेस्ट और लाइटेस्ट अपने सेगमेंट में जब आया था तो ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म फैक्टर के साथ था। आपको उसमें कैमरा भी काफी अच्छा देखने को मिलता है और उसी के साथ मल्टीपल फाइव जी बैंड्स भी मिलते हैं। एक ऑलराउंडर पैकेज है और इस प्राइस पर तो ये किलर है अगर आप इसको साढ़े सोलह हजार पर ले लेते हैं। फिर आता है oneplus का Nord C E two Lite five G, ये बीस हजार रुपए का आपको मिलता है। Amazon Prime Days पर काफी सारे ऑफर्स आप इन पर लगा सकते हैं, जैसे कि तीन महीने का आपको no cost E M I offer है, उसी के साथ instant bank discount up to two thousand rupees off रहेगा आई सी आई सी आई के क्रेडिट कार्ड्स पर। साथ में आपको डेबिट कार्ड ई एम आई का भी ऑफर है, एडिशनल कुछ फाइव हंड्रेड स्पेशल ऑफर भी है। ओवरऑल साढ़े सत्रह हजार की इसकी नेट इफेक्टिव प्राइस हो जाती है। इस प्राइस पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज की आपको I P S display मिल जाती है, आपको पांच हजार एम एच की बैटरी, थर्टी थ्री what की fast charging, sixty four megapixel rear camera, Qualcomm Snapdragon six ninety five five G chipset और सबसे best पार्ट इसका oxygen O S, oxygen O S twelve point one के साथ आता है। तो प्राइस के हिसाब से जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस होगा वो आपके यहाँ पर अच्छा होगा। तो अगर आपको oneplus के phones चाहिए इस प्राइस पर तो ये अच्छा पैकेज है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। Under थर्टी थाउजेंड कैटेगरी की बात करें तो इधर आता है oneplus का Nord two T five G, ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड की इसकी प्राइस है। इस पर काफी सारे ऑफर्स आपको मिलेंगे, नो कॉस्ट ई एम आई आपको मिलेगा तीन महीने का, आपको आई सी आई सी आई की क्रेडिट कार्ड्स पर इंस्टेंट बैंक डिस्काउंट वगैरह दिया है, up to fifteen hundred rupees off मिल जाएगा। उसी के साथ debit card E M I eligibility है। ओवरऑल इसकी भी जो नेट इफेक्टिव प्राइस है वो साढ़े सत्ताईस हजार पर आ जाती है। इसमें आपको साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी है, एटी what आपको सुपर वुक फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। साथ ही साथ आपको नाइंटी हर्ट्ज की इसमें एमोलेड डिस्प्ले, पचास megapixel rear camera, Sony I M X seven six six sensor है, इसमें आपको ओ I S भी मिलता है, थर्टी टू मेगापिक्सल की आपको सेल्फी है और साथ में आपको इसमें MediaTek Dimensity thirteen hundred एक काफी अच्छी फ्लैगशिप चिपसेट है और आपको ऑक्सीजन ओएस ट्वेल्व वगैरह मिलता है। तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी इस प्राइस पर काफी अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल इस प्राइस पर oneplus का अगर आप फोन देख रहे हो तो ये वाला बढ़िया है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं।
फ्लैगशिप कैटेगरी की बात कर ले तो यहां पर आता है iphone thirteen. दोस्तों ये अमेजॉन पर सेवेंटी थाउजेंड रुपीस की कैटेगरी पर आपको मिलेगा, लेकिन Amazon Prime Day पर ये आपको sixty six thousand nine hundred rupees में मिल सकता है। अब ये अपने आप में काफी पावरफुल फ्लैगशिप फोन है। इसमें आपको Apple A fifteen bionic chip मिलती है, दिखने में भी दोस्तों काफी प्रीमियम है, कैमरा सुपर्ब है, super retina X D R display और बैटरी बहुत जबरदस्त आपको बैकअप देगा। वैसे मेरा भाई यूज कर रहा है, उसको पता है। एनीवेज, तो ये भी एक पैकेज है आईफोन, अगर जिनको चाहिए अच्छा ऑफर है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब ईयरफोन्स की बात करेंगे, सबसे पहले आता है oneplus का Bullets Z two Bluetooth wireless in ear earphones. जी हाँ, ये आपको दो हज़ार रुपए का मिलता है। Amazon Prime Day पर ये आपको अठारह सौ रुपए पर मिलेगा। इसमें आपको I P ratings मिलती है I P fifty five, साथ में काफी स्किन फ्रेंडली आपको एर्गोनॉमिक डिजाइन मिलती है, मतलब कंफर्टेबल आपको ग्रिप मिलता है। उसी के साथ थर्टी आवर्स का आपको उसमें बैकअप मिलेगा, साथ में टेन मिनट चार्ज करो तो अप टू ट्वेंटी आवर्स तक आपको उसमें बैकअप मिलेगा, मतलब फास्ट चार्जिंग वगैरह है। Twelve point four M M के आपको डायनामिक ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं और भी काफी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स है, ए आई नॉइस कैंसिलेशन वगैरह दिया है। तो ये भी दोस्तों अच्छा ऑफर है, जिसको अगर आप जाओ तो चेकआउट कर सकते हैं। फिर आता है Jabra Elite three in ear true wireless earbuds. अभी अमेजॉन पर इसकी जो प्राइस है वो ऊपर नीचे होती रहती है, सिक्स टू सेवन थाउजेंड की रेंज पर है, बट Amazon Prime Day पर ये आपको साढ़े तीन हजार रुपये पर मिलेगा। और जाबरा के काफी जो ईयरफोन्स होते हैं ना, बहुत प्रीमियम होते हैं। इसमें आपको ट्वेंटी एट आवर्स का बैकअप मिलता है और खाली टी डब्ल्यू एस की बात करें तो सिंगल चार्ज पर अप टू टेन आवर्स का बैकअप मिलेगा। I P fifty five आपको रेटिंग्स मिलती है, दो साल की warranty, Alexa built in, quad mic का सपोर्ट मिलता है फॉर क्लियर कॉल्स। उसके साथ आपको ऐप का सपोर्ट है, कस्टमाइजेबल साउंड और बहुत सारे एडिशनल फीचर्स है जो आप स्क्रीन पर खुद देख सकते हैं। तो अगर आपकी बजट साढ़े तीन हजार की एक प्रीमियम टी डब्ल्यू एस चाहिए, इसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिर आता है पीट्रॉन का Bassbuds Feud five point one Bluetooth truly wireless in ear earbuds. हाँ, काफी लंबा सा नाम है। बेसिकली ये हजार रुपए की इसकी प्राइस है, बट Amazon Prime Day पर ये आपको सिर्फ आठ सौ रुपए पर मिलेगा। देखिए दोस्तों, काफी बढ़िया प्राइस पर आ रहा है। बहुत सारे लोग की बजट बहुत नीचे होती है ना, तो ये आठ सौ रुपए पर आपको मिल जाएगा। इसमें आपको ट्वेंटी फाइव आवर्स का जो वो बैकअप मिलता है, पैसिव नॉइस कैंसिलेशन जैसे फीचर्स है, डुअल एच डी माइक्स मिलते हैं, साथ में थर्टीन एम एम के आपको ड्राइवर्स मिल जाते हैं, टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट है। उसमें इसकी जो डिजाइन है वो भी काफी बढ़िया है, फेदर वेट डिजाइन है, three point seven M M grams के जो टी डब्ल्यू एस है, तो काफी लाइट वेट भी है। उसके अलावा भी आप देखो स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूं, बहुत सारे फीचर्स है। आठ सौ रुपए में मुझे लगता है ये तो सोना है <laughs> जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। कुछ स्मार्ट टीवीज कैटेगरी की बात कर ले तो सबसे पहले आता है oneplus का फिफ्टी इंच का Y series का Y one S Pro four K ultra H D resolution के साथ आता है। और इसमें आपको वैसे इसकी जो प्राइस है वो फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड की रेंज की है, ऊपर नीचे होते रहती है जैसे कि मैंने आपको बताया, बट Amazon Prime Day पर आपको ये सिर्फ थर्टी थ्री थाउजेंड पर मिलेगा और और तीन हजार रुपये आपको वो ऑफ देंगे, तो नेट इफेक्टिव प्राइस इसकी तीस हज़ार की हो जाती है। तीस हज़ार पर एक फिफ्टी इंच टीवी मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा पैकेज है। फोर के रेजोल्यूशन के साथ है, आपको ट्वेंटी फोर what के इसमें साउंड आउटपुट मिलता है, आपको one billion colours, H D R ten plus का आपको सपोर्ट मिलता है, बेजल लेस डिजाइन और ब्लैक कलर भी है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको एक फिफ्टी इंच का oneplus वाला टीवी तीस हज़ार की रेंज पर मिल रहा है तो अच्छी बात है। वैसे एक और चीज, oneplus के इस टीवी पर आपको ट्वेल्व मंथ का अमेजॉन का प्राइम मेंबरशिप मिल रहा है एट नो एडिशनल कॉस्ट। उसके बाद आता है हाईसेंस का latest twenty twenty two Google certified T V. ये तैंतालीस इंच का है, four K ultra H D smart L E D T V. यहां पर आपको ये Amazon Prime Day पर तीस हजार रुपए पर मिलेगा, ट्वेंटी नाइन नाइन नाइंटी। इसमें आपको डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस वगैरह का सपोर्ट है, साथ में आपको हैंड्स फ्री वॉइस कंट्रोल वाला फीचर मिलता है और एक बहुत ही कमाल का आपको floating glass display screen technology मिलती है। बेसिकली आपको डिस्प्ले क्वालिटी जो है वो काफी अच्छी मिलेगी, काफी शार्प मिलेगी, बेजल लेस आपको यहाँ पर डिजाइन मिलती है, तीन साल की आपको वारंटी है और जैसे कि मैंने कहा गूगल सर्टिफाइड टीवी है, तो काफी सारे आपको स्टॉक फीचर्स यहां पर देखने को मिलेंगे। तो ये भी एक ऑप्शन है जिसको आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ये वो सारे ऑफर्स है जो Amazon Prime Day पर अवेलेबल है। हमने आपको smartphones पर, टीवीज पर, ईयरफोन्स पर, अलग अलग कैटेगरीज पर बता दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप अपने हिसाब से जाके चेकआउट करिए। इतने ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर, ऐसे सेल के बारे में वीडियोस बनाते रहेंगे, आपको अपडेट करते रहेंगे। लाइक करिए, सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइलिंग।